नमस्कार मेरे नाम है जयनती जहाओ और आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन न्यूस परिट कलबाई दोस्तों एक तरफ गुजरात में विधासवा चुनाव होने हैं तो वहीं दूसरी तरफ हिमाचर प्रदेश में भी चुनाव का विकुल यहां पर बच चुका है फूका जा चुका है बिकुल फूका जा चुका है और जो हिमाचर प्रदेश के विधासवा चुनाव है वह जल्द ही होने हैं बारतारिक को चुनाव होगा यानि मत्दान होगा और 8 दिसंबर को इसके नतीजे सामदे आएंगे लेकिन देखे एक तरफ जहां गुजरात में कहा जा यह दोस्तों सामने आ रही है हमाचर प्रदेश से वह कोंग्रस के लिए जटका देने वालन क्यू dürकर कंग्रस महीला कारेकर Тाप जितनी भी थी वो निर्मला सीता अरमन के साथ सेलफी लेती वोई नज़र आई अब देखें किसी भी पार्टी दो पार्टीयां साइसाफ तोर पर यहां पर बात हो रही है बीजेपी और कॉंग्रेस यह दोरों पार्टीयां एक दूसरे की प्रितिवंदी पार्टी हैं अभी इस समय में क्योंकि भारत जोड़ो यात्रा चल रही है भारत जोड़ो यात्रा के समय में राहुल गांधी जिस तरीके से बीजेपी पर हमलावर है उससे ऐसा बिल्कुल अनुमान नहीं लगाया जा सकता कि कोई भी कॉंग्रेस का कारिकरता या कोई भी कॉंग्रेस की महिला कारिकरता जितनी है वो जाकर बीजेपी के किसी नेता के समर्थन में खड़ी होंगी या फिर बीजेपी की किसी नेतरी के साथ सेलफी लेंगी पोटो लेंगी अपना समर्थन उनको दिखाएंगी या उनको पसंद करेंगी यह तमाम तरीके के सवाल अगर यहां पर खड़े हो पर इसका कितना असर पड़ता है और आगे जाकर यह कॉंग्रेस की जीत में तब्दील होंगे या हर में यह देखना होगा दोस्तों वहाल इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करेंके जरूर बताईएगा वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और मुलें और मुलाकात होगे आपसे किसी ऐसी खबर के साथ तक तक के लिए नमस्कार